Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Koeppen's scheme of classification of climate. जी हाँ, क्यों मुस्कुरा रहा हूं मैं? मुझे पता है आप सभी लोग इसी टॉपिक का इंतजार भी कर रहे थे। Class 11th geography fundamentals of physical geography वाली बुक जब हम पढ़ते हैं, सारे टॉपिक्स ऐसा लगता है कि हाँ सर सब में कुछ समझने वाली चीजें, बेसिक्स हैं, सब कुछ है। लेकिन ये जो टॉपिक आता है Koeppen's scheme of classification of climate, इसमें सिरदर्द बहुत होता है। क्यों होता है? क्योंकि जब हम समझते समझते आ रहे हैं और अचानक से बहुत कुछ याद करने को आ जाता है ना, तो ऐसा लगता है इन्हें याद कौन करेगा। लेकिन बिलीव मी, कुछ ट्रिक्स हैं, कुछ याद करना पड़ेगा, कुछ समझना पड़ेगा और सारी चीजों को मिलकर जब आप करोगे तब ये टॉपिक बहुत इजी हो जाता है। और यहां पे एक डिस्क्लेमर भी देता हूं मैं, जो लोग कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं तो आप रिसेंट पास्ट में अगर जैसे देखोगे, अगर आप किसी टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करे हुए हो तो देखोगे तो वहां पे कहीं ना कहीं koeppen's scheme of classification जो है उससे कुछ ना कुछ क्वेश्चन बन जाते हैं। डिफेंस के एग्जाम्स में आपने कुछ ना कुछ क्वेश्चन देखे होंगे जो Koeppen's scheme of classification of climate पे आते हैं। वो जो लेटर आ जाते हैं ए बी सी डी इस तरह से, ठीक है, और वो लेटर के हिसाब से वो क्लाइमेटिक कंडीशंस पूछ लेते हैं। बता दीजिए, बताइए कि इंडिया में पेनिनसुला पार्ट में किस तरह का क्लाइमेट होगा, ठीक है। तो वो कैसे हमें लेटर, वो, वो जो कोडवर्ड्स होते हैं, वो कोडवर्ड्स को कैसे हमें क्या करना है, डिसाइफर करना है, वो जो सारी समस्या है इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं, सुलझाने वाले हैं। इस वीडियो में कैसे सुलझाएंगे देखो, तो यहां पे मैं आपको बेसिकली ये बताने वाला हूं कि Koeppen's scheme of classification of climate है क्या, और आगे आने वाले सबसिक्वेंट वीडियो में आपको एक एक करके जो क्लाइमेटिक क्लासिफिकेशन है ना, वो सारे क्लाइमेटिक क्लासिफिकेशन समझाऊंगा। बाकी कोपेन ने किस तरह से डेवलप किया था, ठीक है, इन्होंने किस तरह से डेवलप किया था इस स्कीम को, इस क्लासिफिकेशन को, वो हम यहां पे समझने वाले हैं। फाइन, चलिए तो मुस्कुराइए और स्टार्ट करते हैं इसे। देखिए व्लादिमीर कोपेन, ठीक है, developed empirical climate classification of scheme. अब व्लादिमीर कोपेन नाम है इनका, ठीक है, व्लादिमीर आया तो I guess आपने समझ ही लिया होगा कि हाँ ये रशिया से ही होंगे। मतलब जैसे हमारे यहाँ इंडिया में सोनू हो गया और क्या कह सकते हैं कि गोलू हो गया, ये जो नाम बहुत कॉमन होते हैं, वैसे ही रशिया में आप देखो कि व्लादिमीर नाम मिल ही जाता है। व्लादिमीर पुतिन की बात कर दो, व्लादिमीर लेनिन की बात कर लो, अब एक और व्लादिमीर ऐड हो गया आपके नामों में, कौन? व्लादिमीर कोपेन, ठीक है। तो व्लादिमीर कोपेन क्लाइमेटोलॉजिस्ट थे, रशियन क्लाइमेटोलॉजिस्ट थे। रशिया से फिर वो जर्मनी, ऑस्ट्रिया में मूव कर गए, वहां पर उन्होंने काफी समय तक काम किया। और इनका जो मेजर कंट्रीब्यूशन है, जिनके लिए स्टूडेंट्स खास करके इन्हें याद रखते हैं, वो है इनका क्लासिफिकेशन, ठीक है, the classification given by him on climate. इन्होंने क्लाइमेट को क्लासिफाई किया है अपनी ऑब्जर्वेशन के हिसाब से। ऑब्जर्वेशन के हिसाब से मतलब क्या, इन्होंने ऑब्जर्व किया है। पिछले वीडियो में हमने आपको क्या बताया था कि अलग-अलग अप्रोचेस होती है जिसके थ्रू आप क्या करते हैं, जिसके थ्रू आप वर्ल्ड के क्लाइमेट को क्लासिफाई कर सकते हो। तो इनकी क्या अप्रोच थी, ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन ऑफ डेटा। तो क्या बन गई, कौन सी अप्रोच बन गई, एम्पेरिकल। तो एम्पेरिकल क्लाइमेट क्लासिफिकेशन स्कीम जो है उसे अडॉप्ट करते हुए व्लादिमीर कोपेन ने, कोपेन ने जो हमें क्लासिफिकेशन दिया है वो हम समझने वाले हैं। तो Koppen identified a close relationship between distribution of vegetation and climate. यहां से इन्होंने ऑब्जर्व करना चालू किया। क्या ऑब्जर्व करना चालू किया कि इन्होंने सबसे पहले देखा कि हाँ वर्ल्ड वाइड जो क्लाइमेटिक डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है, क्लाइमेटिक डिस्ट्रीब्यूशन मतलब क्या है कि कहीं पे किसी तरह का अगर क्लाइमेट है तो वो जो वर्ल्ड वाइड क्लाइमेटिक डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है, क्लाइमेटिक नहीं सॉरी वेजिटेशन, वेजिटेशन का जो डिस्ट्रीब्यूशन है, ये हमने आपको बताया था ना टाइप्स ऑफ वेजिटेशन जो है, तो वर्ल्ड वाइड जो टाइप्स ऑफ वेजिटेशन है कि यहाँ पे जैसे अगर आप देख रहे हो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट देखने को मिल रहे हैं, कहीं पे आप जैसे देखोगे तो क्या है आपको वेजिटेशन के नाम पे क्या मिल जाएगा, डेजर्ट मिल जाएगा, ड्राई डेजर्ट मिल जाएगा। तो वर्ल्ड वाइड ये जो वेजिटेशन का डिस्ट्रीब्यूशन है, आई रिपीट वेजिटेशन, अभी मैंने क्लाइमेट कह दिया था, तो वर्ल्ड वाइड जो वेजिटेशन का डिस्ट्रीब्यूशन है ना, उस वेजिटेशन के डिस्ट्रीब्यूशन में और क्लाइमेट के डिस्ट्रीब्यूशन में इन्होंने रिलेशन पाया। रिलेशन कैसा पाया? तो इन्होंने ये देखा कि हाँ इस तरह के क्लाइमेटिक कंडीशन में ऐसे पेड़ पौधे मिल रहे हैं, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने सोचा कि वर्ल्ड वाइड एक क्लाइमेटिक क्लासिफिकेशन होना चाहिए। जब आप देख रहे हैं कि हाँ इस तरह के पेड़ पौधे, इस तरह का वेजिटेशन यहाँ पे ऐसा है, दूसरी तरह वेजिटेशन अलग है, जहाँ अलग वेजिटेशन है वहाँ अलग तरह की क्लाइमेटिक कंडीशन है। तो उन्होंने ये पाया कि वेजिटेशन और क्लाइमेट के बीच में इंटर रिलेशन है, मतलब वर्ल्ड में आप अलग अलग जगह क्या कर सकते हो, क्लाइमेट को क्लासीफाई कर सकते हो। सिंपल अगर इसको प्रेजेंट करें हम तो ऐसे समझ जाइए कि इतना बारिश होगी, इतना टेम्परेचर रहेगा, तब ये पौधा ग्रो हो रहा है, मतलब इतने बारिश और इतने टेम्परेचर का एक क्लाइमेट हो गया, ठीक है। तो इतने बारिश इतने टेम्परेचर का एक क्लाइमेट हो गया, तो वो एक क्लाइमेटिक रीजन हो जाएगा। आया समझ में? तो he selected certain values of temperature and precipitation and I have explained you earlier also कि क्या है, जब आप एम्पेरिकल अप्रोच अडॉप्ट करते हो तो उसमें आप क्या करते हैं, डेटा को ऑब्जर्व करते हो, ठीक है। किस तरह के डेटा को ऑब्जर्व करते हो, तो डेटा ऑब्जर्व मतलब ऐसा नहीं कुछ भी डेटा ऑब्जर्व कर लेंगे कितने पक्षी उड़ के जा रहे हैं। डेटा ऑब्जर्व करना मतलब आप टेम्परेचर और प्रेसिपिटेशन, ठीक है, टेम्परेचर और प्रेसिपिटेशन इन डेटास को ऑब्जर्व करते हो। इन डेटास को ऑब्जर्व करने के बाद में and related them to the distribution of vegetation and use these values for classifying the climates. तो उन्होंने टेम्परेचर प्रेसिपिटेशन को ऑब्जर्व किया, उसको रिलेट किया वेजिटेशन की वहां पे उस टेम्परेचर उस प्रेसिपिटेशन पे किस तरह के पेड़ पौधे देखने को मिल रहे हैं, उसे उन्होंने क्या किया, उससे रिलेट किया। रिलेट करने के बाद में उन्होंने क्लाइमेट्स को उस हिसाब से क्लासीफाई कर दिया। समझ में आ रही है चीजें आपको? आंसर्स में आपके ध्यान रखना है, एक कंसेप्ट बिल्डअप करना है कि क्या अप्रोच अडॉप्ट करी थी उन्होंने, एम्पेरिकल अप्रोच अडॉप्ट करी थी उन्होंने, रिलेशन स्टैब्लिश किया वेजिटेशन और क्लाइमेट के साथ में। अब जब क्लाइमेट को ऑब्जर्व किया तो he observe the climate on the basis of precipitation and vegetation, precipitation and temperature, and established a relation between the temperature, uh, temperature, precipitation and vegetation. Is that clear? ठीक है, इतनी कहानी हो गई हमारी। तो it is an empirical classification based on mean annual and mean monthly temperature and precipitation data. तो मीन मतलब क्या हो गया, एवरेज हो गया। तो mean annual mean monthly data को उन्होंने ऑब्जर्व किया, किस चीज के डेटा को, तो प्रेसिपिटेशन और टेम्परेचर के डेटा को ऑब्जर्व किया और उस हिसाब से फिर रिलेशन एस्टैब्लिश करने की कोशिश की। He introduced the use of capital and small letters to designate climate groups and types. How, सवाल ये आता है कि इन्होंने, ठीक है, इन्होंने तो लेटर सेट करके चले गए, अपने चिट कोड खुद बना लिए। अब क्या होता है, बच्चे परेशान होते हैं। तो इन्होंने क्या किया, देखो इन्होंने नाम ना देते हुए, नाम ना देते हुए मतलब क्या, जैसे हम नाम दे देते हैं, हम क्या कहते हैं कि ट्रॉपिकल क्लाइमेट हो गया, सब ट्रॉपिकल हो गया, पोलार हो गया, सब पोलार हो गया, ठीक है, मानसून टाइप ऑफ क्लाइमेट हो गया। तो नाम ना देते हुए उन्होंने क्या किया, लेटर्स के थ्रू उन्हें सिंबलाइज किया। For example he used letters like A, ठीक है, तो उन्होंने ए शब्द का इस्तेमाल किया, तो यहां पे ए फॉर एप्पल नहीं है, ठीक है, यहां पे उन्होंने क्या किया, वर्ल्ड वाइड क्लाइमेटिक कंडीशंस को समझा टेम्परेचर प्रेसिपिटेशन के हिसाब से और लेटर्स का इस्तेमाल किया। तो जैसे ए वर्ड का इस्तेमाल किया उन्होंने, तो ए वर्ड से वो एप्पल बोलना नहीं चाह रहे थे, वो उनका चिटकोड था। जैसे आप क्या करते हो कि आप जीटीए खेले हो ना, तो उसमें क्या होता है कि आप ऐसे थोड़ी लिखते हो कि हथियार आए मेरे पास, पूरा टाइप करते हो, आप तो चिटकोड लगाते हो, हथियार आ जाते हैं आपके पास। तो वैसे ही उन्होंने जब क्लाइमेट को स्टडी किया तो क्लाइमेट को नाम ना देते हुए, जैसे हम नाम देते हैं कि ट्रॉपिकल क्लाइमेट है, ट्रॉपिकल इक्विट मतलब रेन फॉरेस्ट है, तो वो हमने क्या कर दिया, वहां के वेजिटेशन को ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट क्यों कह रहे हैं हम, क्योंकि वो ट्रॉपिकल रीजन में वहां हमेशा बारिश होती रहती है। तो जब वो ए एफ लिखते हैं, ये लेटर जब वो लिखते हैं ए एफ, तो वो एक स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक को दर्शा रहे हैं कि जैसे स्मॉल लेटर कुछ और एफ जो है तो वो क्या दर्शाना चाह रहा है, हाई रेनफॉल को दर्शाना चाह रहा है, ए जो है तो वो ट्रॉपिकल रीजन को दर्शा रहा है, ठीक। तो हम, हम आपको वही बताने वाले हैं इस वीडियो में, हम आपको इस तरह से ही चीजें बताएंगे कि आपको रटना ना पड़े, ठीक है। अब देखो यहां पे आप कुछ समझ जाओगे उनकी अप्रोच, मतलब उन्होंने किस हिसाब से चिटकोड बनाए होंगे वो समझ जाओगे तो अपने चिटकोड खुद बना सकते हो आप, ठीक है। उनका जो क्लासिफिकेशन है उसको रटने की जगह आप समझ पाएंगे कि कैसे काम करना है या फिर कैसे पढ़ना है, फाइन। तो वो अप्रोच फॉलो करते रहेंगे। तो ये चीजें यहां तक समझ में आई है ना कि उन्होंने क्यों कैपिटल और स्मॉल लेटर्स यूज करे, तो उनकी कोई दुश्मनी नहीं थी कि ऐसे ऐसा डिकोड करके जाऊंगा कि लोग अनकोड ना कर पाए उसका, उस चीज को, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है। वहां पे उन्होंने क्या किया है, यहां पे सिंपल सी चीज उन्होंने नाम ना देते हुए लेटर की मदद से क्या किया गया है, अलग अलग जगह जो वर्ल्ड का क्लाइमेट है उसको क्लासिफाई कर दिया है, और वो जो अलग अलग तरह का वर्ल्ड का क्लासिफिकेशन है, ठीक है, तो उसमें उन्होंने स्मॉल और कैपिटल लेटर्स का इस्तेमाल किया है। कैसे इस्तेमाल किया है चलो वो समझा देते हैं हम आपको। तो वो क्या है, Koppen developed his, uh, this classification in 1918 and this scheme is still popular and in use. कुछ मॉडिफिकेशंस हुए over the period of time, लेकिन आज भी 1918 में स्कीम बनाने के बाद भी आज भी उनकी स्कीम क्या होती है, पॉपुलर है, लोग इस्तेमाल करते हैं और इसीलिए आप पढ़ रहे हो आपके सिलेबस में है, ठीक है। क्या किया, Koppen recognised five major climatic groups. Climatic groups, पांच मेजर क्लाइमेटिक ग्रुप्स है। अभी आप लोगों को ऐसे आईब्रो ऊपर कर लिया होगा आपने कि सर यहाँ तो छह है, तीन तीन छह, तो वो सारी चीजें क्लियर होती जाएगी अभी एक एक करके समझते चलना। कोपेन ने क्या किया, Koppen recognised five major climatic groups, four of them are based on temperature and one on precipitation. ये चीज ध्यान रखना, four of them are based on temperature and one on precipitation. अब क्या है, उन्होंने पांच ग्रुप आइडेंटिफाई किए, बोलो हाँ। अब पांच ग्रुप में से चार ग्रुप जो है ना, तो चार ग्रुप टेम्परेचर के हिसाब से क्लासिफाई कर लिए उन्होंने। उन्होंने बोल दिया कि यहां इतना टेम्परेचर रहता तो ये एक कैटेगरी, मतलब ये एक तरह का क्लाइमेट हो गया, यहां इतना टेम्परेचर रहता है दूसरे तरह का हो गया। तो चार ऐसे ही उन्होंने जो क्लासिफिकेशन किए, तो चार क्लासिफिकेशन क्या रहेंगे, टेम्परेचर के हिसाब से रहेंगे, और जो पांचवा क्लासिफिकेशन था वो प्रेसिपिटेशन के हिसाब से था। प्रेसिपिटेशन मतलब क्या है कि वहां पे हवा में कितना मॉइस्चर है, ये सारी चीजें, ठीक। तो जैसे अगर आप देखोगे तो उन्होंने जो लेटर्स का इस्तेमाल किया, अब वो क्लाइमेट को उन्होंने नाम नहीं दिया ना कुछ भी। हम आज अगर जैसे देखेंगे टेम्परेचर के हिसाब से हम क्या बोल देते हैं, आज हम टेम्परेचर के हिसाब से बोल देते हैं कि पोलर रीजन्स पे जो हाई लैटिट्यूड्स है वहां पे क्या रहेगा, पोलर रीजन है, टेम्परेचर कम है, तो हमने नाम दे दिया। लेकिन अगर मैं आपको ऐसे ही बोल देता हूं कि डी जो है ऊपर, ई जो है ऊपर, ठीक है, तो वो भी क्या हो जाएगा, आप समझ पाओगे ना, हाई लैटिट्यूड्स में ई हमने कर दिया। तो ऐसे उन्होंने लेटर्स का इस्तेमाल किया। तो ए बी गायब है अभी, ठीक है, ए सी डी ई, ठीक है, डिलिनिएट्स ह्यूमिड क्लाइमेट्स। तो ये क्या है, ये क्या है, ह्यूमिड क्लाइमेट्स को दर्शाते हैं, ये टेम्परेचर के हिसाब से है। एंड बी ड्राई क्लाइमेट, मतलब ये जो चार ग्रुप्स थे ना बेस्ड ऑन टेम्परेचर, तो ये चार ग्रुप टेम्परेचर के हिसाब से हो गए। और यहां पे जैसे आप बी देखोगे तो बी को उन्होंने क्या कर दिया है, यहां, यहां पे ये भी बताया गया कि बी जो है ड्राई क्लाइमेट है, ये, ये क्या है, ये ह्यूमिड क्लाइमेट है। तो वो प्रेसिपिटेशन वाला जो वन ऑन द प्रेसिपिटेशन है, तो बी को प्रेसिपिटेशन के हिसाब से किया उन्होंने, ठीक है। ये उनके क्या हो गए, क्लासिफिकेशन हो गए। अब इन क्लासिफिकेशन को जैसे अगर आप समझोगे कहां पे, इन क्लासिफिकेशन को अगर आप यहां पे समझने की कोशिश करोगे, ठीक है, तो जैसे ए लेटर जो यूज किया उन्होंने वो ट्रॉपिकल रीजन के लिए किया, बी क्या किया ड्राई क्लाइमेट्स के लिए। तो बी को अभी के लिए हम क्या करते हैं, भूल जाते हैं। हम लैटिट्यूड से आपको रटना ना पड़े इसके लिए थोड़ा विजुअलाइज कर पाओ वो बता रहे हैं अभी कैसे स्कीम को लगाना है हमें। सी जो है उन्होंने वार्म टेम्परेट कर दिया, ये जो है तो आ, डी जो है तो कोल्ड स्नो फॉरेस्ट क्लाइमेट कर दिया, कोल्ड ध्यान रख लेना है, वार्म टेम्परेट से ज्यादा ठंडा हो गया ये, ठीक है। ई जो है तो पूरा ही ठंडा हो गया कोल्ड क्लाइमेट्स, और एच जो है तो एच को अभी हमें ध्यान नहीं रखना, एच को भी ये हाईलैंड्स के लिए स्पेसिफिकली क्लाइमेट हाईलैंड जो होता है ना, तो as we move off from the surface तो क्लाइमेटिक कंडीशन अलग ही बदलने लगती है, टेम्परेचर गिरने लगता है। तो ये तो कहीं पे भी हो सकता है हाईलैंड, ठीक है, हाईलैंड कहीं पे भी हो सकते हैं। हिमालयाज जो है तो हिमालयाज क्या है, सब ट्रॉपिकल रीजन में है, लेकिन क्लाइमेटिक कंडीशन पोल जैसी है, तो हाईलैंड तो अपने आप में एक्सेप्शन हो जाते हैं, ठीक है। तो अभी क्या है आपको ध्यान के रखना है, A C D E, A C D E. अब इस चीज को अगर आप समझोगे ना, इस चीज को ऐसे समझो, देखो क्या हो रहा है कि टेम्परेचर सबसे ज्यादा रहेगा, यहां कम होगा, यहां और कम होगा, यहां सबसे कम हो जाएगा। अगर आप टेम्परेचर के हिसाब से जो उन्होंने कहा कि ही classified four regions on the basis of climate, on the basis of temperature, तो four regions A C D E, ये चार आपको किस बेसिस पे मिल गए, टेम्परेचर के बेसिस पे। और कैसे टेम्परेचर धीरे धीरे घटता जा रहा है, मतलब टेम्परेचर कब घटता है, इक्वेटर से पोल तक जाओगे टेम्परेचर घट जाता है। अब ये जो जितनी भी मैंने महाभारत बताई है आपको, इसे क्या करना है आपको, इसे बस सिंपल सा ऐसे विजुअलाइज कर लेना है। चल क्यों नहीं रहा है, अच्छा कलर, ठीक है, इसको क्या करना है, ऐसे विजुअलाइज कर लेना है। देखो ये हो गया इक्वेटर, तो ए जो है ना, ए में क्या कह रहे हैं कि टेम्परेचर जो है ट्रॉपिकल कह रहे हैं, तो अब ट्रॉपिकल तो आपको पता है 23 डिग्री से 23 डिग्री ऊपर नीचे नॉर्थ साउथ, ठीक है। तो ये जो रहेगा उनका क्या रहेगा, ए, बहुत सारे ए बना दी मैंने, ए फॉर एप्पल, समझ गए ना, ये ए हो गया। फिर अगली चीज क्या है, जैसे अगर आप ऊपर बढ़ते हो और, तो वो कह रहे हैं वार्म टेम्परेट, वार्म टेम्परेट तो इसके ऊपर बी आएगा, बी समझ लो, बी इसके ऊपर आएगा। फिर क्या है, वार्म टेम्परेट के बाद में कोल्ड, तो यहां पे क्या है, सॉरी बी नहीं, बी तो हम अभी रोक, बाहर कर दिए थे ना लिस्ट से, तो यहाँ पे सी आएगा, सी आ गया, ए सी डी, डी में क्या हो जाएगा, डी में जैसे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कोल्ड हो गया, कोल्ड फॉरेस्ट वाला रीजन हो जाएगा। और ई जो है तो ई को आप क्या कर दे रहे हैं, ई को आप एब्सोल्यूट कोल्ड रीजन जो है तो वो ई हो गया। तो इस तरह से ए सी डी समझ में आ गया, ठीक है। अब इसमें world climate को कैसे समझना है, सिंपल सी स्ट्रेटेजी है। इसमें world climate को कैसे समझना है, तो उन्होंने स्मॉल लेटर्स का भी इस्तेमाल किया, अभी उस पर भी जाएंगे। अब देखो बी को मैं ड्राई में ले रहा हूं तो वो ड्राई जो है वो प्रेसिपिटेशन के हिसाब से चलेगा, ड्राई या वेट, तो वो ड्राई क्या हो गया, प्रेसिपिटेशन के हिसाब से चलेगा, टेम्परेचर के हिसाब से क्लासिफिकेशन ये हो गया। तो आपको ये ध्यान रखना है ट्रॉपिकल रीजन में क्या रहेगा, ट्रॉपिकल रीजन में जो उन्होंने चिटकोड लगाया वो ए रहेगा, तो ए ट्रॉपिकल रीजन को दर्शाता है। तो जब आपको world climate कुछ पूछा जाए, इंडियन कंटेक्स्ट में पूछ लिया या फिर एमसीक्यू में ऐसे क्वेश्चन आते हैं, जैसे आप जो कॉम्पिटिटिव की तैयारी करें तो ध्यान रखना आपको ऐसे लॉजिक लगाना है। उन्होंने अगर कोई रीजन दे दिया, उन्होंने कोई रीजन क्या दिया, उन्होंने रीजन ऐसा दिया है कि वो ब्राजील का है, तो आपको पता है कि ब्राजील जो है वो ट्रॉपिकल रीजन में है। और कोपेन्स क्लासिफिकेशन के हिसाब से अगर बोल दिया कि कौन सा इसके अंदर, मतलब कोपेन्स क्लासिफिकेशन में कौन सा कीवर्ड होगा, लेटर आइडेंटिफाई करो, तो आपको इतना ध्यान रखना चाहिए कि अच्छा ट्रॉपिकल रीजन में ए है, अब वो एफ एम वो अलग अगली चीज हो जाएगी। पहले आपने आइडेंटिफाई कर लिया कि हाँ ए वाला रीजन जो है, ए वाला रीजन जो है वो ट्रॉपिकल रीजन को दर्शाता है, ए लेटर जो है, तो उस तरह से क्या हो जाएगा, चीजों को गेस करना आसान हो जाएगा, ठीक है। वैसे ही क्वेश्चन आ गया, अगर क्या क्वेश्चन अगर ये आ गया कि एब्सोल्यूट कोल्ड वाला क्वेश्चन कुछ आ रहा है, मतलब मान लो कि कोई रीजन उन्होंने बोल दिया है कि यहाँ पे एक रीजन है जहां पे क्या होता है बर्फबारी बहुत ज्यादा होती है, जहां पे प्रेसिपिटेशन जो है बर्फ के फॉर्म में ही होती है, टेम्परेचर जो रहता है तो एनुअली दस डिग्री से ऊपर नहीं जा रहा है, ये वो सारा सब कुछ इस तरह से ऑप्शन दे दिए हैं। तो अब आपको क्या लग रहा है, एक्सट्रीम कोल्ड की बात की जा रही है, तो एक्सट्रीम कोल्ड में आप क्या बोल सकते हो कि ए तो कभी नहीं होगा क्योंकि ये तो ट्रॉपिकल रीजन है, एक्सट्रीम कोल्ड में ये भी नहीं आएगा क्योंकि वार्म टेम्परेट की बात कर रहे हैं, ए और सी, ठीक है। तो अब आपके पास में जो ऑप्शंस रहेंगे तो आपको आइडेंटिफाई करना आसान हो जाएगा, जो कीवर्ड्स रहेंगे ना ऑप्शंस, तो उसमें आपको पता है हाँ एक्सट्रीम कोल्ड में वो डी और ई कुछ हो सकता है, फिर आप ऑप्शंस मतलब जो क्वेश्चन है उसको अच्छे से पढ़ेंगे तो ऑप्शंस के और पास में पहुंच जाएंगे। आगे समझ, तो लॉजिक लगाना है कि कैसे उन्होंने क्लासीफाई किया है, उन ऑप्शंस की मदद से हम कैसे चीजों को आसान कर सकते हैं, ठीक है। class 11 के बच्चे सोच रहे होंगे पता नहीं क्या क्या बात बता रहे हैं, लेकिन ये जो कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं तो आपको थोड़ा सा एक इस तरह से अप्रोच अडॉप्ट करना है कोपेन्स क्लासिफिकेशन के साथ में, ठीक है। उन्होंने कोड कर दिया ना चीजों को, तो आप उसको अपने हिसाब से डिकोड करना सीख जाओ बस, फाइन। चलो वापस आते हैं, तो ये यहां तक पॉइंट समझ में आया। अब जैसे अगर हम देखें तो ए के थ्रू वो क्या दर्शाना चाह रहे हैं, ए के थ्रू दर्शाना चाह रहे हैं average temperature of the coldest month, मतलब विंटर में कितना जाएगा एटमैक्स, जैसे देखोगे एवरेज टेम्परेचर जो रहेगा तो 18 डिग्री सेल्सियस खूब से खूब कम होगा, बाकी इससे ऊपर ही रहने वाला है। तो ये क्या हो जाएगा, यहां जैसे अगर आप देखेंगे तो कोपेन्स क्लासिफिकेशन के हिसाब से जो ग्रुप उन्होंने बताया ए, ठीक है, ए ग्रुप जो है तो उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या रहेगी, उसकी कैरेक्टरिस्टिक रहने वाली कि टेम्परेचर जो 18 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा रहने वाला है। अब चाहे आप तो यहां पे इसको ऐसे भी कर सकते हैं, ए जो है तो ए में क्या है 18 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा टेम्परेचर है, ठीक है, तो ऐसे कैरेक्टरिस्टिक ध्यान हो जाएगी। आ रहा है ना समझ में? तो इस तरह से चीजों को आप अपने हिसाब से डिकोड करो, उन्होंने कोड कर दिया है तो बी को ड्राई क्लाइमेट को अभी छोड़ के चल रहे हैं, यहाँ पे ड्राई क्लाइमेट क्यों छोड़ के चल रहे हैं, देखो अब मैंने आपको अर्थ पे समझाने के लिए छुड़वाया था, बाकी ऐसे पढ़ना है, ऐसा नहीं कि एग्जाम में छोड़ के चले जाएंगे, ठीक है। ड्राई क्लाइमेट मतलब क्या है कि जहां पे ड्राई मतलब क्या है कि जहां पे सूखा है। सूखा क्यों है, बारिश नहीं हो रही क्या? नहीं, बारिश तो हो रही है, लेकिन जितना प्रेसिपिटेशन हो रहा है उससे ज्यादा इवोपरेशन हो रहा है। ड्राई को समझने की सीधी सी कहानी क्या है कि जितना पानी आ रहा है उतना पूरा अब्जॉर्ब हो जा रहा है, तो बचा क्या, प्लस टू हुआ था, माइनस थ्री कर दोगे तो माइनस में आ जाओगे ना, माइनस वन में। तो वैसे ही क्या हो रहा है कि जितनी बारिश हुई थी उससे ज्यादा प्रेसिपिटेट इवोपरेशन हो गया, तो इस कारण वहां ड्राई है, ठीक है। तो ड्राई कहां हो सकता है? ड्राई अब ट्रॉपिकल में भी हो सकता है, ठीक है, वार्म टेम्परेट रीजन जो होता है वहां पे भी हो सकता है ड्राई, ठीक है। तो ड्राई का आपको कैरेक्टरिस्टिक ध्यान रखना, और जब एक एक करके पढ़ाएंगे चीजें तो और आसानी से क्लियर हो जाएगी। डेजर्ट्स जो होते हैं तो वो ड्राई हो गए, तो वो बी के वर्ड के साथ में स्टार्ट होगा, ठीक है, बी के वर्ड के साथ में स्टार्ट होगा। और ये जब आज क्या करना है आपको, देखो इसका स्क्रीनशॉट लेना है, किधर गया ये वाले, इसका अभी देंगे स्क्रीनशॉट का टाइम, और इसको तकिए के नीचे रख के बढ़िया आराम से सोना, ठीक है। ये आपको विजुअलाइजेशन में मदद करेगा कि हाँ ट्रॉपिकल रीजन ये हो गया तो वर्ड ए चलेगा, ठीक है। अब ए में जो सब क्लासिफिकेशन जो अभी आगे बताऊंगा आपको कि स्मॉल लेटर्स क्या दर्शाना चाह रहे हैं, एफ क्या दर्शाता है, एम क्या दर्शाता है, तो उससे आपको चीजें आसान हो जाएगी। बी की जगह बात करेंगे तो ड्राई रीजन, तो ड्राई रीजन आपको कहां देखने को मिल रहा है, सब ट्रॉपिकल में। क्यों? क्योंकि यहां पे जितना प्रेसिपिटेशन हो रहा है उससे ज्यादा क्या हो रहा है, इवोपरेशन हो रहा है। तो इस तरह से आपको चीजों को क्या करना पड़ेगा, सेल्फ एनालाइज भी करना पड़ेगा और ट्रिक्स भी लगाना पड़ेगी, ठीक है। चलो आगे बढ़े। I hope आपको कंसेप्ट समझ में आ रहा है, कनेक्ट कर पा रहे हो कि कैसे चीजें काम कर रही है। तो ए हो गया, बी ड्राई क्लाइमेट के लिए, जैसे सी जो है तो फिर आप लैटिट्यूड्स और ऊपर बढ़ते चले जाओ तो सी वार्म टेम्परेट। अब टेम्परेट क्या हो गया, तो जैसे हम कहेंगे कि हाँ 30 डिग्री से ऊपर, तो दी एवरेज टेम्परेचर यहां पे क्या है, 18 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा है, और यहां क्या रहने वाला है, average temperature of the coldest month, मतलब विंटर की बात की जा रही है। कोल्डेस्ट मंथ का एवरेज टेम्परेचर जो रहेगा मिड लैटिट्यूड्स पे जो रहता है, वार्म टेम्परेट रीजन जो रहेगा, ठीक है, is higher than minus is higher than minus three but below eighteen. तो क्या है, माइनस थ्री जो है, माइनस थ्री डिग्री सेल्सियस से कहां तक, 18 डिग्री सेल्सियस, इसके बीच में विंटर्स का टेम्परेचर रहता है, ठीक है। तो वो रीजन किसमें आ जाएगा, वो सी में आ जाएगा। मान लो बहुत ही ज्यादा अगर क्वेश्चन ट्विस्ट होके आते हैं कॉम्पिटिटिव्स में तो वो ये कैरेक्टरिस्टिक्स पूछ लेते हैं। जी हाँ, एनसीईआरटी जो है, एनसीईआरटी क्या है, एनसीईआरटी एक तरह से जैसे देखोगे तो बाइबल है, ठीक है। एनसीईआरटी से इस तरह के अगर स्टेटमेंट उठा दिए गए और बोल दिया गया कि आइडेंटिफाई करो कि किस तरह की क्लाइमेटिक, मतलब वर्ल्ड का कौन सा क्लाइमेटिक रीजन है जहां पे क्लाइमेटिक कंडीशन जो है, तो क्लाइमेटिक कंडीशन जो 3 डिग्री सेल्सियस से 18 डिग्री सेल्सियस के बीच में रहती है, टेम्परेचर ये रहता है, ठीक है, इन दी कोल्डेस्ट मंथ या फिर इन विंटर, इस तरह से दोनों शब्दों में अगर आ जाता है तो तब आपको अचानक से ध्यान आ जाना चाहिए क्या कि वो जो कोपेन क्लासिफिकेशन के हिसाब से, और कीवर्ड में ही फंसते हैं ना, ऐसे पूछा जाएगा तो आप बता सकते हैं कि हाँ मिड लैटिट्यूड्स में इस तरह की कैरेक्टरिस्टिक देखने को मिलती है, लेकिन कीवर्ड में आएगा तो आपको ध्यान रखना है सी जो है कीवर्ड है, ए के बाद में बी को गोली मारो, किस पे पहुंचेंगे, सी, ठीक है। अब सी के बाद में डी मतलब और ऊपर लैटिट्यूड्स चले गए, तो स्नो कोल्ड स्नो फॉरेस्ट क्लाइमेट्स, तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो क्लाइमेटिक कंडीशन, ये 30 से 18 यहाँ लिख लो चाहो तो आप अपने ये जो डायग्राम बना रहे हो आप इसके साथ साथ में लिखते चलो। सी में क्या हो जाएगा, माइनस थ्री से माइनस थ्री डिग्री, थर्टी बोला क्या अभी, माइनस थ्री डिग्री सेल्सियस से माइनस थ्री डिग्री सेल्सियस से eighteen degree Celsius, coldest month जो रहता है, विंटर की बात कर रहे हैं हम, तो ये इसके बीच में रहता है यहाँ पे टेम्परेचर, ठीक है। अब अगर हम जैसे देखते हैं, आप कौन सा लेटर आ गया हमारा, डी, तो डी में क्या होगा, आपको क्या लगता है कोल्डेस्ट मंथ जो है ना, तो यहाँ पे the average temperature of coldest month is minus three degree Celsius और बिलो, तो यहाँ माइनस थ्री डिग्री सेल्सियस और उससे नीचे रहने वाला है। तो यहां पे जो कोल्डेस्ट मंथ रहेगा डी के केस में, टेम्परेचर के हिसाब से हम क्या कर रहे हैं, उन्होंने टेम्परेचर प्रेसिपिटेशन के हिसाब से किया, चार क्लासिफिकेशन टेम्परेचर के हिसाब से, एक प्रेसिपिटेशन के हिसाब से। तो प्रेसिपिटेशन के हिसाब से बी वाला है तो ड्राई और वेट वहां पे समझ में आ जाएगा, टेम्परेचर के हिसाब से ये है, तो यहां पे माइनस थ्री से क्या रहता है, हमेशा माइनस थ्री से नीचे ही रहता है, माइनस थ्री डिग्री सेल्सियस से नीचे ही रहता है, तो वो वो कौन सी कैटेगरी में आ जाएगा, हाँ ये डी वाला क्लासिफिकेशन है, ठीक है। कोल्ड फॉरेस्ट जो है, कोल्ड स्नो फॉरेस्ट जो है वो आ गया। अब बचा क्या है, ई, तो यहां तो टेम्परेचर क्या हमेशा ही कम रहना है, तो आप बोलोगे माइनस थ्री से कम में तो ये हो गया, तो हमेशा क्या कम रहना है, ये हमने विंटर के रेफरेंस में देखे थे एक दो तीन, ठीक है। ये हमेशा साल भर जहां पे क्या रहता है, टेन डिग्री सेल्सियस जो है, ठीक है, माइनस नहीं, टेन डिग्री सेल्सियस से क्या रहता है टेम्परेचर, टेन डिग्री सेल्सियस से कम ही रहता है साल भर जहां पे, तो वो ई वाली कैटेगरी में आता है, या फिर जिसे हम क्या कहते हैं एक्सट्रीम कोल्ड कहते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं cold climates. Average temperature for all month is below ten degree Celsius. बनाया ये आपने गोल वाला डायग्राम, ठीक है। तो इसकी मदद से क्या होगा कि आपको चीजों को विजुअलाइज करना आसान रहेगा, ठीक है, चीजों को विजुअलाइज करना आसान रहेगा। तो कोपेन्स क्लासिफिकेशन की जो ट्रिक है वो यहीं खत्म हो रही है, आगे तो हम आपको बताते जाएंगे कि ये ये क्लाइमेटिक कंडीशंस है, बाकी ब्रॉडली आपने आइडेंटिफाई कर लिया ना इसको, ठीक है। अब ये तो ब्रॉड डिवीजन उन्होंने कर दिया वर्ल्ड वाइड कैसा है, टेम्परेचर और प्रेसिपिटेशन के हिसाब से, चार टेम्परेचर के हिसाब से ए सी डी ई, एक प्रेसिपिटेशन के हिसाब से हमने क्या देख लिया ड्राई क्लाइमेट्स वाला, तो पोटेंशियल इवापोरेशन एक्सीड्स प्रेसिपिटेशन, इस कारण से वहां ड्राई क्लाइमेट देखने को मिलता है। एक और जो क्लासिफिकेशन है वो है हाईलैंड का, ठीक है, कोल्ड ड्यू टू एलिवेशन। अब मैंने क्या था, highlands are exception, highlands are exception कैसे, तो जैसे अगर आप देखोगे अब क्या है कि यहां पे आपको ये बीच में क्या देखने को मिल रहा है, पैच देखने को मिल रहा है कोल्ड क्लाइमेट का, ठीक है, बीच में आपको कोल्ड क्लाइमेट का पैच देखने को मिल रहा है। क्यों देखने को मिल रहा है, क्योंकि वहां पे आप क्या देख रहे हो, हाईलैंड एलिवेशन के कारण क्या है, एच वर्ड यूज हो रहा है, तो कहीं कहीं पे क्लाइमेटिक कंडीशंस एलिवेशन के कारण चेंज हो जाती है, तो वो वो कोल्ड क्लाइमेट को दर्शाती है, जैसे हिमालयाज हो गए, ठीक है। तो ये उसका क्या है, ये जैसे हम देखें तो मेजर क्लासिफिकेशन है। अब इसी में अगर आप जैसे देखेंगे तो the climatic groups are sub divided into types designated by small letters based on seasonality of precipitation and temperature characteristics, ठीक है। तो based on the seasonality of precipitation and temperature characteristics के हिसाब से वो जो आपने ब्रॉड क्लासिफिकेशन किया है, वर्ल्ड वाइड जो क्लाइमेट को आपने डिवाइड किया है, आपने क्या किया है, कोपेन ने किया है, ठीक है। तो वर्ल्ड वाइड जो उन्होंने क्लाइमेट को डिवाइड किया है उसमें उन्होंने सब डिवीजन और किया है। तो सब डिवीजन कैसे किया है, तो the season of dryness are indicated by the small letters, ठीक है। ड्राइनेस जो है, ड्राइनेस वगैरह को उन्होंने क्या किया है कि प्रेसिपिटेशन कितनी हो रही है कितनी नहीं हो रही, तो उसको उन्होंने सब, कह सकते हैं कि स्मॉल लेटर्स के थ्रू, स्मॉल और कैपिटल, इनमें भी आपको एक अच्छे से क्या करना होगी, एक अप्रोच फॉलो करना होगी, एक पकड़ बनाए रखना होगी कि स्मॉल क्या दर्शा रहा है और कैपिटल क्या दर्शा रहा है। तो जैसे अगर आप देखोगे F M W small S, small S कह रहे हैं, कैपिटल नहीं कह रहे क्योंकि कैपिटल एस और आगे आएगा। अच्छा, अगर आपने अभी ये भी सोचा हो कि यहाँ पे A B C D E F पता नहीं कहाँ गया, ई के बाद में ई एफ जी पता नहीं है, सीधे एच आ गया, तो एच इसलिए आया क्योंकि एफ का तो कहीं और भी इस्तेमाल होगा, और एच जो है तो एच क्या दर्शाता है, highland, H for highland, H for hen जो होता है, तो उस तरीके से एच से हाईलैंड जोड़ दिया उन्होंने, ठीक है, बुरा मत मानना। आगे बढ़े तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है, climatic groups are sub divided, sub divide किया उन्होंने क्लाइमेटिक ग्रुप को, सब डिवीजन जो हुआ है तो वो एफ एम डब्ल्यू एस इस तरह से किया है, एफ एम डब्ल्यू एस। अब एफ क्या दर्शाता है, एफ नो ड्राई सीजन। तो जैसे अब मैंने लिख दिया ए और लिख दिया स्मॉल एफ, ठीक है, स्मॉल एफ लिख दिया, तो अब आपको क्या समझ में आएगा कि ट्रॉपिकल है, ट्रॉपिकल है, यहाँ पे क्या अठारह डिग्री सेल्सियस से ऊपर ही टेम्परेचर रहने वाला है, ठीक। टेम्परेचर से तो आपने आइडेंटिफाई कर लिया, प्रेसिपिटेशन क्या रहेगी, तो एफ क्या दर्शाता है, corresponds to no dry season, मतलब यहां पे बारिश खूब रहती है, नो ड्राई सीजन, कभी सूखा पड़ता ही नहीं है। तो ट्रॉपिकल एवरग्रीन, एवरग्रीन या फिर कह सकते हैं रेन फॉरेस्ट वाला जो क्लाइमेट होगा। आगे समझ में, तो ऐसे आपको कीवर्ड्स को क्या करना होता है, सेट करना होता है। ए एफ कर दिया उन्होंने। वैसे एम जो है तो मानसून क्लाइमेट। अब अगर इंडियन क्लाइमेटिक कंडीशन को कोपेन के हिसाब से कौन सा चिट कोड लगाओगे तो ए तो रहेगा ही, ट्रॉपिकल रीजन में आ रहा है, ठीक है, और मानसून टाइप ऑफ क्लाइमेट होता है ना इंडिया में, तो ए एम हो जाएगा। कनेक्ट कर पा रहे हो, ठीक है। विंटर ड्राई सीजन्स, मतलब विंटर में क्या होता है, सूखा विंटर रहता है, विंटर में बारिश नहीं होती है, ठीक है। तो मेडिटेरेनियन क्लाइमेट वहां तक जाएंगे तो क्या हो जाएगा, जैसे वहां देखोगे आप तो डब्ल्यू लग जाएगा, तो वहां पे डब्ल्यू जहां भी लग रहा है, अगर मान लो क्या है कि आप सी के साथ में जा रहे थे, सी डब्ल्यू, तो वो वहां पे क्या करवाएगा, वो एक तरह से कहेंगे कोल्ड, कोल्ड के साथ साथ में क्या रहेंगे, जो विंटर्स रहने वाली है वो ड्राई रहने वाली है। विंटर्स अगर वेट होगी तो क्या हो जाएगा वो, अभी आप जैसे आगे और क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे तो आपको और क्लियरिटी मिलते चली जाएगी, ठीक है। फिर जैसे अगर समर्स ड्राई रहते हैं, ठीक है, समर ड्राई सीजन की अगर हम बात करें तो समर ड्राई सीजन में क्या लग जाता है, एस, ठीक है, और विंटर ड्राई रहता है तो डब्ल्यू लग जाता है। अब उस हिसाब से अगर आप यहां आइडेंटिफाई करते हो चीजों को, तो अब जैसे देखो यहां पे क्या है, डब्ल्यू, ठीक है, ये सी डब्ल्यू, सी से आपको क्या समझ में आया कि हाँ सी से हम कहां चले गए, वार्म टेम्परेट रीजन में चले गए, वार्म टेम्परेट रीजन में चले गए, ग्रीन कलर दर्शा रहा है, ठीक है, तो वार्म टेम्परेट रीजन में आप इधर चले गए। वार्म टेम्परेट में भी क्या है, डब्ल्यू, तो डब्ल्यू मतलब क्या है, विंटर्स यहां जो रहते हैं वो क्या रहते हैं, ड्राई रहते हैं, सी डब्ल्यू, ठीक है। तो ये आपको आइडेंटिफाई ऐसे करना रहेगा कि हाँ ये कलर जो है तो ये आपको क्या दर्शा रहा है कि ऊपर आप जैसे चलाओगे कनाडा वगैरह में तो वहां पे विंटर्स क्या रहते हैं, बहुत ज्यादा ड्राई रहते हैं, बहुत ज्यादा क्या हो जाता है, एकदम बारिश नहीं हो रही है, ड्राई विंटर्स हो जाते हैं। क्लियर? कनेक्टिविटी समझ में आना चाहिए कि अच्छा कौन सा लेटर क्या दर्शाना चाह रहा है, और खास करके जो मेजर जो चार क्लासिफिकेशन है, अभी हम क्या पढ़ेंगे तो ये कीवर्ड्स क्या दर्शा रहे हैं समझ में आया। अब जैसे आपने देखा होगा तो उसमें क्या लिखा है, मैंने आपको बताया कि हाँ वार्म टेम्परेट रीजन में भी विंटर्स जो रहने वाले ड्राई रहने वाले, और एक और सी आगे लग गया था। तो ये जो एबीसी के स्मॉल लेटर आते हैं अगर, तो वो क्या है, वो डिग्री ऑफ सीवियरिटी को दर्शाते हैं। ए मतलब कम, बी मतलब ज्यादा, सी मतलब बहुत भयंकर ज्यादा, डिग्री ऑफ सीवियरिटी को दर्शाते हैं। तो एक बार जैसे अगर हम इसको फिर से देखें तो ये क्या दिखाना चाह रहा है, सी डब्ल्यू सी का मतलब क्या हो गया। देखो मैं आपको एनालाइज करना सिखा रहा हूं, आप भी अपने आप से एनालाइज कर सकते हो, और जब एनालाइज ऐसा खुद से करना सीख जाओगे तो रटना नहीं पड़ेगा इसे, इसे फिर आप क्या है कि इसे दिमाग लगा के चीजें कर लोगे। तो सी डब्ल्यू एफ क्या है, सी का आपने देख लिया warm winter, warm temperate region हो जाएगा, ठीक है, ड्राई विंटर होगी। और एबीसी स्मॉल लेटर में अगर आता है ना तो एबीसी स्मॉल लेटर में सीवियरिटी को दर्शाते हैं। जैसे अगर आप देखोगे सी डब्ल्यू बी, ठीक है, तो लाइट ग्रीन कलर जो है, ग्रीन का भी मतलब ये जो सेकंड लाइट वाला शेड है, ये क्या दर्शाता है कि वार्म रहेगा, मतलब वार्म टेम्परेट रीजन आ गया, ट्रॉपिकल से बाहर आ गया, वार्म टेम्परेट आ गया। लेकिन जो ड्राइनेस रहती है विंटर की वो उतनी सीवियर नहीं रहती बी में। सी में क्या रहती है, एक्सट्रीम सीवियरिटी रहती है, बहुत ज्यादा सूखा रहता है, तो ये डार्क कलर से दिखाया जा रहा है या फिर सी डब्ल्यू सी दर्शा रहा है। तो एबीसी स्मॉल लेटर में आते तो सीवियरिटी दर्शाते हैं, किस चीज की, ड्राइनेस की सीवियरिटी को दर्शाते हैं, ठीक है। अगर वो बी के साथ में लगा है, मतलब आ, कह सकते हैं कि कहां गया, एस के साथ में लगा है, एस के बाद में सी आ गया, ठीक है, तो वो क्या है कि समर्स की ड्राइनेस की सीवियरिटी को दर्शाता है। क्लियर हुआ, ये कहानी रहती है। तो आपको स्मॉल लेटर्स में क्या ध्यान रखना है, मेन मेन ये ध्यान रखना है। एबीसी तो सीधा है कि वो सीवियरिटी को दर्शाता है कि ड्राइनेस ज्यादा है समर्स की या विंटर्स की, उस चीज को। और F M W S, M से मानसून ये इजी हो गया। एफ मतलब क्या है, तो एफ मतलब जैसे आप देखोगे तो फॉल को ऐसे ध्यान रख लो तो रेन फॉल, ठीक है, बारिश ज्यादा होती है तो यहां पे F corresponds to no dry season, ठीक है। एम हो गया, डब्ल्यू और एस जो है तो डब्ल्यू और एस क्या है, डब्ल्यू फॉर विंटर हो गया, एस फॉर समर हो गया, और ये ड्राइनेस को दर्शाते हैं दोनों, ठीक है। अब परमुटेशन कॉम्बिनेशन बनते चले जाएंगे, आपको क्लाइमेटिक आइडियाज होंगे कि हाँ ये लैटिट्यूडनली कहाँ है, ठीक है, तो टेम्परेचर के हिसाब से आपको समझ में आ ही गया ए सी डी ई, क्लियर, वो कहानी है। अब जैसे यहाँ पे कैपिटल बी अगर आता है तो कैपिटल बी जो ड्राई क्लाइमेट्स जो होते हैं, तो ड्राई क्लाइमेट्स को भी आप क्या कर सकते हो, सब डिवाइड करते हो। एस जो होता है स्टेपी और सेमी एरिड के लिए होता है और डब्ल्यू होता है डेजर्ट के लिए, ठीक है। तो जैसे कहीं पे क्या लिखा है, बी डब्ल्यू लिखा है, तो अब बी डब्ल्यू तो बोलोगे सर डब्ल्यू तो पढ़ा ही नहीं था, तो डब्ल्यू क्या दर्शाता है, ड्राई क्लाइमेट में जहां डेजर्ट होते हैं, डब्ल्यू फॉर डेजर्ट। तो अब आप सोचो सहारा डेजर्ट वगैरह जो है तो वहां पे क्या मिलेगा आपको, वहां पे क्या मिलेगा, तो जैसे अगर हम देखते हैं बी डब्ल्यू, ठीक है, तो बी डब्ल्यू आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि ड्राई और डेजर्ट हो गया, ठीक है। डब्ल्यू की जगह अगर हम बात करें किस चीज की, एस की बात कर ले, तो वह स्टेपीज को दर्शाता है, मतलब सेमी एरिड रीजन को, ठीक है। तो ये सहाल रीजन जो है इसको दर्शाता है। अभी सहाल रीजन आप chapter में आगे और पढ़ोगे, क्लियर हुआ। तो ये पूरी कहानी थी जो हमने आपको सुनाई थी। ये टेबल जो इस टेबल को हम क्या करेंगे अब आने वाले सबसिक्वेंट वीडियोज में एक एक करके सिस्टमेटिकली समझते चलेंगे कि हाँ क्या क्या हो रहा है। और क्लियर हुआ। So this was the whole story, I hope I have given you an idea. देखो एग्जैक्टली आपको आप सोचो कि मैं ऐसी कोई घूटी पीस के पिला दूं बस कि सर ये तो ऐसा याद हो जाए हमें, ठीक है, याद एग्जैक्टली मुझे भी नहीं होगा, लेकिन आप एनालाइज करना अगर सीख जाते हो तो चीजें आसान हो जाती है, ठीक है। कुछ कुछ ट्रिक्स थी जो हमने आपको बताई, उसकी मदद से आप क्या कर सकते हो, चीजों को आसान बना सकते हो, ठीक है। स्मॉल लेटर्स जो है तो एफ एम एस, डब्ल्यू, इन सारे शब्द का कीवर्ड जो है वो क्या दर्शाना चाह रहा है वो ध्यान रख लेना। एबीसी जो स्मॉल लेटर रहेगा वो तो सिवियरिटी को दर्शाता है, ठीक है। तो टेम्परेचर प्रेसिपिटेशन के हिसाब से कोपेन अंकल ने जो क्लासिफिकेशन किया है वो उतना कठिन नहीं है। तो इनसे हमें क्या करना है, मतलब इन, मतलब ऐसा नहीं है लोग क्या करना करते हैं इसी कारण से बोलते हैं ऐसा क्लासिफिकेशन क्यों किया तुमने, ठीक है, हम आपको पसंद नहीं करते हैं, तो वो हेट डेवलप नहीं होना चाहिए उनके टुवर्ड्स, बस ये ऑब्जेक्टिव था मेरा। चलो, तो with this we come to an end of our topic. I hope you enjoyed it. Magnet brains पर इसी तरह से Kindergarten से क्लास 12 तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक सब कुछ पढ़ाया जाता है। आप अपने जूनियर्स और सीनियर्स को Magnet Brains के बारे में बता सकते हैं। मिलते हैं Next Video में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.